aaj hamare dil mein, aaj hamare dil mein अजब सी उलझन है, गाने बैठे गाना सामने समधन है। मतलब इतना सॉफ्ट नेचर के आदमी, इतना सॉफ्ट, उनका कोई एक ऐसे आदमी के साथ कोई ख़राब बर्ताव कैसे कर सकते हैं। हम हॉल में बैठ के पिक्चर देखा कभी भी, पब्लिक पैसा थ्रो करते हैं, चिल्लम चिल्ली होता है, वो सब देखा हमने।
Rajshri 75 इयर्स के सेलिब्रेशन में आज है हमारे साथ में एक ऐसे मशहूर गायक जिन्होंने अपने आवाज़ के जादू से हम सबका दिल जीता। वेल, मेरे साथ हैं आज kumar sanu जी। Welcome sir, कैसे हैं आप?
नमस्कार जी, बहुत अच्छा
सर, Rajshri ने 75 इयर्स कंप्लीट कर लिए हैं, किस तरीके का अनुभव रहा आपका उनके साथ?
जी। देखिए, Rajshri प्रोडक्शंस का जो भी मैंने काम किया बहुत ही मज़े के साथ किया, क्योंकि इनका बहुत ही पंक्चुअल होते हैं एवरीथिंग। टाइम में बोलो, मैं टाइम पे बहुत पंक्चुअल हूँ, इसलिए मेरे बहुत मज़ा आता था क्योंकि वो लोग भी बहुत पंक्चुअल थे। टाइम में पंक्चुअलिटी हो या टेम्परामेंट जिसको बोलता है, एटमॉस्फेयर जिसको बोलता है, एक एक कूल वातावरण में गाना होता था जिसमें ना तो कोई टेंशन होता था ना कुछ, कुछ भी नहीं। अगर गाना कुछ गड़बड़ हो तो फिर अब दोबारा करते थे, कोई ये नहीं है।
गाने की अगर मैं बात करूं तो किस तरह से आप तक पहला गाना उनका पहुंचा?
अच्छा, क्योंकि उस समय आ, आ, देखो, उस समय आशिकी के बाद आ, बहुत हिट चल रहा था, आ, हर जगह पे गाना चल रहा था मेरा, तो उनको भी लगा कि भाई सानुदा से करे, तो उनके तरफ से गुप्ता जी है प्लीज़, प्लस हमारे जगदीश था उस समय मैनेजर, एंड तो ये लोग अप्रोच जैसे ही करते हैं तो तुरंत हम हाँ करते हैं, क्योंकि Rajshri प्रोडक्शंस के बारे में मेरा एक अट्रैक्शन पहले से ही था, तो मेरे को बहुत मज़ा आया था उस समय हाँ करके, एंड उसके बाद जब मैंने काम किया तो बड़ा मज़ा आया।
पहला गाना आप तक किस तरह से फ़ोन आया? गुप्ता जी ने आपको फ़ोन किया था कि गाना जो इतना हिट हुआ,
नहीं, गुप्ता जी ने ही फ़ोन किया था, गुप्ता जी ने ही फ़ोन करके बोला था कि भाई एक गाना करना है, तो सूरज जी आपको याद किया। तो फिर उसके बाद राम लक्ष्मण जी ने मेरे को फ़ोन किया, एंड उन्होंने मेरे को फ़ोन करके बोला कि सानुदा एक गाना है, मज़ेदार गाना था और हमने जाके रिकॉर्ड किया।
aaj hamare dil mein, aaj hamare dil mein अजब ये उलझन है, गाने बैठे गाना सामने समधन है। हम कुछ आज सुनाए ये उनका भी मन है, गाने बैठे गाना सामने समधन है।
फिर उसके बाद में आपने दो और गाने गाए उनके लिए, तीन और गाने गाए उनके लिए।
हाँ, चार गाने के, चार गाने के आसपास, हाँ चार के आसपास गाना गाना, चार गाना ही गाया।
उन गानों का सफ़र किस तरह से शुरू हुआ?
पहले, पहले गाना तो hum aapke hain koun में था एंड, uh, तीन गाना था हमारा हम साथ साथ है। तो इसमें क्या है कि, uh, सफ़र जो है ये हम बोला ना कि एक हमारे हमेशा से एक कंफर्ट जोन जो हम महसूस करते थे, अ, इनके साथ काम करने के टाइम पे। सबसे बड़ी बात है सूरज बड़जात्या जो इंसान जो है एक, एक बहुत ही, अ, क्या बोले, एक, एक शांत स्वभाव के एक आदमी थे,
जी।
जिन्होंने, अ, बातें करने, बातें जब करते थे ऐसा लगता कि मतलब फूल झड़ रहा है, फूल बारिश हो रहा है। मतलब इतना सॉफ्ट नेचर के आदमी, इतना सॉफ्ट, उनका कोई, आ, एक ऐसे आदमी के साथ कोई खराब बर्ताव कैसे कर सकते हैं, कोई नहीं कर सकता। तो ये आदमी जहाँ पे जाएंगे वो कॉन्कर करेंगे, जीतेंगे हर एक का दिल। तो हमारा भी वही हाल, हालत हुआ था कि हमने जब सूरज जी के साथ पहला मुलाकात हुआ तो मैं बोला एकदम मिट्टी के आदमी हैं, एकदम मिट्टी मिट्टी जैसा।
कौन सी कौन सी मुलाकात थी वो पहले, अगर उसके बारे में बताना।
वो, वो, अ, बॉम्बे लैब स्टूडियो में मुलाकात हुआ था जब हम रिकॉर्डिंग के दिन आए थे। और सबसे बड़ी बात है ये सब जो गाने हमने किए थे ये सब गाने सब लाइव रिकॉर्डिंग था, all full of musicians and, uh, हम सिंगिंग रूम में, uh, बैलेंसिंग रूम में सूरज जी से लेके राम लक्ष्मण से लेके जितने भी सब लिरिक्स राइटर से लेके रिकॉर्डिस्ट से लेके सारे लोग सब वहाँ पे अरेंजर, मैक्सिमम, राम लक्ष्मण जी का उत्तम सिंह जी अरेंज करते थे हमेशा। तो बड़ा मज़ा आता था उस समय, सब आके एकदम गाना एक मिनट में गाना सिखा दिया, सब कुछ कर दिया फटाफट एकदम, और लाइव रिकॉर्डिंग करते थे। वो लाइव रिकॉर्डिंग का मज़ा जो है आज के जो सिंगर्स है उसको मालूम ही नहीं है क्या, आ, कि what, what is live recording, यही है।
उस लाइव रिकॉर्डिंग के बारे में कुछ आप दर्शकों को बताना चाहें जो अभी नहीं जानते हैं, जो उस वक्त को नहीं जी पाए हैं,
देखिए लाइव रिकॉर्डिंग का मतलब है कि, आ, एक हॉल हुआ करते हैं स्टूडियो में, जिस हॉल में हंड्रेड म्यूजिशियंस बैठे हुए होते हैं एंड, uh, सारे म्यूजिशियंस के साथ अलग-अलग डिपार्टमेंट में अलग-अलग सेक्शन में, एक में रिदम, एक में कोई मेलोडी, एक में कोई वायलिन्स, एक में सारा सब बैठते हैं। अरेंजर वन टू थ्री फोर देता है तो म्यूजिक स्टार्ट होता है, साथ में हम लोग को गाना भी पड़ता है। अगर एक किसी का भी चूक हुआ तो फिर से दोबारा टेक करना पड़ता है, चाहे वो मेरे तरफ से हो, म्यूजिशियंस की तरफ से हो।
जो कि अब आज के समय में नहीं होता है।
तो ना, इसलिए क्या होता था कि सारे म्यूजिशियंस एंड सिंगर्स जो है बहुत कॉन्शियस रहते थे कि भाई हमें मिस्टेक नहीं होना चाहिए। तो जो भी है एक अलग ही मज़ा होता था, एक चैलेंज होता था, एक, आ, काम करके एक तसल्ली होता था, क्या कर लिया, देखा ना, क्या कर लिया, तो सब लोग तारीफ करते थे, तालियां बजाते थे, एक अलग ही माहौल होता था। तो और ख़ास करके राम लक्ष्मण जी का और सूरज जी का इस टेक में तो होता ही था हमेशा से, क्योंकि इस-, इतना सॉफ्ट लोग हैं, खाना पीना आ रहा है, चाय आ रहा है, अ, जो जिसको जो चाहिए फटाफट आ जाते हैं, कोई मतलब कोई डिमांड नहीं है किसी का, अ, कोई रोक टोक नहीं है। वो जो बोलते थे हाँ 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 मंगा लो, कोई बात नहीं। तो काम एक कंफर्ट जोन जो होता है ना, ये बहुत ज़्यादा हमने महसूस किया Rajshri Productions के साथ।
दादा अगर, अ, गानों की अगर मैं बात करूँ तो चार गाने जो आपने गाए हैं, चारों के चारों बहुत ज़्यादा दमदार हिट हुए हैं। सबने हर
हाँ, उसमें तो सबसे पहले वाला गाना जो है hum aapke hain koun में, आ, समधी समधन वाला गाना, it's, it's a super duper hit. कोई भी ऐसा शादी ब्याह नहीं है जहाँ पे ये गाना नहीं बजता है।
होठों की ये हंसी, आंखों की ये हया, इतनी मासूम तो होती है बस दुआ। राज की बात बताएं, हाँ राज की बात बताएं, समधी खुश किस्मत है, लक्ष्मी है समधन जी, जिनसे घर जन्नत है।
And, uh, it's a very very super duper hit हुआ था। एंड I am lucky कि हमने ये गाना लता जी दीदी के साथ गाए थे, सुपर डुपर हिट गाना था।
आज भी लोग उस गानों पे थिरकते हैं और उस गाने को दोहराते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। एंड then हम साथ साथ है, आ, उसमें भी गाना बहुत ज़बरदस्त था हमारे हिबड़े में।
ये प्यार का सावन आया है, संग प्रीत का मौसम लाया है। ये प्यार का सावन आया है, संग प्रीत का मौसम लाया है। जो दिल में छुपा के रखा था वो राज लबों पर आया है। दिल में बसा के अपना बना के ले चलो प्रेम नगरिया।
मारे हिवड़ा में, मारे हिवड़ा में नाचे मोर तक थैया थैया, चाहे ले जाओ जिस ओर संग चलूंगी सैया।
एंड, uh, दूसरा है जो छोटे छोटे भाइयों की, बड़े भैया।
झिलमिल हो गई है अखियां, याद आई बचपन की घड़ियां। झिलमिल हो गई है अखियां, याद आई बचपन की घड़ियां। नए सफर में लग जाएंगी प्यार की इनको हथकड़ियाँ, जचते हैं देखो कैसे बड़े भैया, जचते हैं देखो कैसे बड़े भैया, राम जी बिहाने चले सीता मैया।
वो जो था एक, और एक टाइटल सॉन्ग था हम साथ साथ है।
फूलों में
खुशबू है,
इस दिल में
एक तू है,
जन्मों के साथी
हम साथ साथ हैं।
तो इट्स, इट्स ऑल सॉन्ग्स जो है ना, इस, क्या है कि, ए, इनका जो, इनका जो, अ, हमको इसलिए और ज़्यादा अच्छा लगता था कि इनका जो प्रोडक्शन में जो फिल्म बनते थे वो फिल्म सारे परिवार बैठ के एक साथ देख सकते थे। आ, हम हॉल में बैठ के पिक्चर देखा कभी भी, पब्लिक पैसा थ्रो करते हैं, चिल्लम चिल्ली होता है, वो सब देखा हमने। लेकिन क्या है कि इनके शूटिंग में कभी गया नहीं, शूटिंग में भी ऐसा ही होगा, पंक्चुअलिटी होगा एंड जैसा साउथ के लोग करते हैं तो ऐसा ही उनका, उनका भी होता होगा उस समय। क्योंकि मैंने किसी से भी आज तक सुना नहीं कि Rajshri प्रोडक्शन में शूट करके मेरे को तंग हुआ बहुत, मैं परेशान हूँ, ये वो, आज तक किसी के इतना साल का कैरियर में कभी नहीं सुना। तो इनका तो मेन चीज़ वही है, कंफर्ट जोन इतना तगड़ा हो जाता था कि इंसान आके आराम से काम कर सकते।
कि उनको लगता था कि मैं घर में ही काम कर रहा हूँ।
Yes, that is the feelings, आपने सही बोला।
चारों गानों में से आपका पर्सनली कौन सा बहुत ज़्यादा जो आपको पसंद है?
देखो, सबसे ज़्यादा हमने गाया, आ, समधी समधन वाला गाना सबसे ज़्यादा गाया। उस समय तो हम कम से कम दस साल तो कंटिन्यू शोज़ में हम ये गाना है, हर शोज़ में हमको गाना, गाना पड़ता था।
हर, हर शो में सामने से रिक्वेस्ट इतनी आया करती थी।
पब्लिक, हाँ, पब्लिक का रिक्वेस्ट, सामने से रिक्वेस्ट आता आ, था और मेरे को गाना पड़ता था।
हाँ
तो गाना तो मेरे को सबसे ज़्यादा वो ही पसंद था, बाकी सारे गाने अच्छे थे, सारे गाने थे, बट वो गाना मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद था कि उस गाने में एक अलग ही स्टोरी था। अब बड़ा सुंदर सा कैरेक्टर प्ले किया था ये लोगों ने आ, फिल्म में।
सर, दो लाइन गुनगुनाना चाहेंगे कोई भी आपके फेवरेट गीत?
हाँ, वही फेवरेट गाना मेरा वही है, aaj hamare dil mein, aaj hamare dil mein अजब सी उलझन है, गाने बैठे गाना सामने समधन है।
aaj hamare dil mein, aaj hamare dil mein अजब ये उलझन है, गाने बैठे गाना सामने समधन है।
हम कुछ आज सुनाए ये उनका भी मन है, गाने बैठे गाना सामने समधन है, सामने समधन है, सामने समधन है। तो इस गाने मतलब इतना डिगे डांगा डिगे डांगा डिगे डांगा डिगे डांगा, वो जो म्यूजिक, इसलिए गाना हिट हुआ था।
उस टाइम की अगर मैं म्यूज़िक की अगर मैं बात कहूँ तो जिस तरीके से आज भी हम ये गाना सुनते हैं तो हम उस गाने से रिलेट कर पाते हैं। उस गाने, उस समय के गानों की जो शेल्फ लाइफ हुआ करती थी कि इतनी लंबी हुआ करती थी कि आज हम सुन रहे हैं बीस साल के बाद में और बीस साल के बाद में और भी सुनेंगे। आज के म्यूज़िक में आप क्या डिफरेंस देखते हैं कि जो गाने आज के समय में टिक नहीं पाते हैं इतने,
उस समय क्या, उस समय, उस समय क्या अभी भी गाना अच्छा बनता है, ऐसा नहीं है कि आज नहीं बन रहा है, आज भी अच्छा गाना बनता है, लेकिन क्वांटिटी में कम होता है। पहले आठ के आठ गाना ही हिट होता था, दस के दस गाना हिट हो जाता था। <clears throat> आज आठ में से दो हिट होता है या एक हिट होता है। क्वांटिटी ऑफ गुड सॉन्ग्स जो है उसका कम हो गया। एंड, आ, पहले म्यूजिक एक टेरिटरी हुआ करता था एक फिल्म का, म्यूजिक बेच के एक बड़ा अमाउंट आता था।
बट क्या वजह मानते हैं आप इसकी? जी।
आज म्यूजिक को सेकेंडरी कर दिया गया। एंड that is the सबसे बड़ा, इन लोगों का सबसे बड़ा फॉल्ट है, सबसे बड़ा आ, की बोले माइनस पॉइंट है कि म्यूजिक एक ऐसी चीज़ है जो पब्लिक को हॉल तक लेके आता है। म्यूजिक, आप पहले म्यूजिक रिलीज करते हो, पहले म्यूजिक रिलीज होते ही अगर गाना चल गया तो पब्लिक उसको देखने के लिए हॉल, तो हॉल में आता था because of music. तो music is a territory. Music जब एच एम बी खरीद लिया या तो समझ लो टी सीरीज खरीद लिया या कोई और कंपनी खरीद, टिप्स खरीद लिया, वेनस खरीद लिया, तो वो म्यूजिक को हेवी पैसा दे के खरीदते थे, फिर उसका मार्केटिंग करते थे और मार्केट में फैलाते थे, लोगों को पब्लिसिटी करके लोगों के पास वो गाना जब पहुंचता था, लोग उस गाने को सुन के अंदर ही अंदर अट्रैक्ट होते थे कि चलो अभी फिल्म तो देखना ही है इस साला ये गाने के लिए।
जी।
तो म्यूज़िक पब्लिक को खींच के हॉल तक लाने का सबसे बड़ा काम करता था। जो ये अभी का जो कुछ बेवकूफ़ है, मैं वो नाम नहीं बताऊंगा, कुछ लोग है बेवकूफ़ी है और की क्या बताएंगे, जो म्यूज़िक को साइड कर देते हैं। म्यूज़िक को आ, ठीक है म्यूज़िक रख लो यार एक दो, अरे वो उसको ये नहीं मालूम कि म्यूज़िक होगा तो ये होता है कि रिलैक्सेशन।
जी।
फिल्म का मतलब है रिलैक्सेशन, फिल्म का मतलब है हम एंटरटेन करेंगे विथ रिलैक्सेशन।
एग्जैक्टली।
फिल्म का मतलब है हमको एक सुकून मिले कि भाई हम जिस टेंशन में गुजर रहा था उस टेंशन में हट के मैं एक पिक्चर देख रहा हूँ जिसमें हमको अट्रैक्ट किया, हमारा दिमाग को अट्रैक्ट किया उस टेंशन से हट के। तो अगर आप उसमें कामयाब होंगे तो एक ही चीज़ में होंगे, that is music, story, direction, acting आता है बाद में।
ऐसा बहुत सारे फिल्म हैं जहाँ पे एक्टिंग नहीं है फिर भी पिक्चर हिट है, because of song, because of songs.
Exactly, exactly.
ऐसे बहुत सारे हैं हमारे लाइफ में, तो बहुत सारे हैं। हाँ, रही साल सूरज बड़जात्या जी का Rajshri productions, really I feel comfort and I I actually क्या, क्या बोलूँ मैं, पुराने जितने भी उनके साथ काम किया इतना कंफर्ट जोन में वो लोग ला लेते थे कि गाना इतना प्यारा होता था, और ये होता ही है।
जी
एंड सूरज जी को हम नमन करेंगे, उनका पूरा खानदान को, पूरा परिवार को हम नमन करेंगे, इसलिए कि ऐसा मिजाज वाला, ऐसा सॉफ्ट स्पोकन, इतना खूबसूरत दिल वाला ऐसा आदमी हमारे लाइफ में तो हमने नहीं देखा। हमारे इतना साल का कैरियर है, हमने कभी नहीं देखा इस तरह का कोई इंसान, इतना सॉफ्ट नेचर का, इतना ब्यूटीफुल, खराब लगता है सुनने में लेकिन ब्यूटीफुल हम बोल रहे हैं, हैंडसम तो नहीं बोलेंगे, उनका बिहेवियर ब्यूटीफुल, इतना खूबसूरत नेचर के आदमी है, मतलब ऊपर वाला ऐसे बहुत मुश्किल से ऐसे लोग बनाते हैं।
जी जी।
थैंक गॉड कि हमने सूरज बड़जात्या के साथ काम किया। I am proud, I feel proud of that. हम Rajshri प्रोडक्शंस में काम किया, I feel proud of that. Salute.
Thank you so much sir हमसे बात करने के लिए, बहुत मज़ा आया आपसे बात करके।
अरे पसीना एकदम पसीना पसीना हो गया।
जी, थैंक यू सर।
75 साल हो गया Rajshri प्रोडक्शंस, ये एक नाम ऐसा है जो 75 साल से आपको अच्छे अच्छे फिल्म दिए जाए, दिए जा रहे हैं। और मैं बहुत बहुत बधाई दूंगा इस 75 साल के लिए कि इतने सालों तक आपने अच्छा चीज़ हम लोगों को दिखाया, दिया, गाने दिए। सो वन सेकेंड बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत मुबारक हो। 75 years of celebration, hats off to you people, thank God.